Hello friends, PPT YouTube channel पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम Reasoning के NTA based previous year question का पार्ट वन डिस्कस करेंगे। दोस्तों, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि आपके एग्जाम तक यहाँ पर लगातार एमसीक्यू की सीरीज जारी रहेगी। हर सब्जेक्ट हर टॉपिक को कवर किया जाएगा। देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है। एक व्यक्ति तीन किलोमीटर पूर्व की ओर जाता है। दोस्तों, डायरेक्शन जो टॉपिक है वहाँ से क्वेश्चन है ये। तो क्या करते हैं, सबसे पहले ऐसे क्वेश्चन को देखते ही हम लिखेंगे नॉर्थ, साउथ, वेस्ट और ईस्ट। ऐसे पहले हमने डायरेक्शन बना लेनी है, ठीक है। तीन किलोमीटर पूर्व की ओर जाता है। अब पूर्व किस तरफ है, इस तरफ। वो गया तीन किलोमीटर पूर्व की तरफ, ठीक है। फिर दो किलोमीटर उत्तर की ओर जाता है, फिर हम इसको भेजते हैं दो किलोमीटर उत्तर की ओर, तथा पुनः दो किलोमीटर पूर्व की ओर जाता है। फिर वो दोबारा दो किलोमीटर चला गया पूर्व की ओर, ठीक है दोस्तों। इसके बाद अंत में चौदह किलोमीटर दक्षिण की ओर। अब दक्षिण कहाँ पे है, यहाँ पे। वो फोर्टीन किलोमीटर चला गया दक्षिण की ओर, फोर्टीन किलोमीटर, ठीक है दोस्तों। यहाँ पे पहुँच गया वो। अब देखिए पूछा क्या है कि वह जहाँ से चला था वहाँ पहुँचने के लिए निकटतम दूरी क्या होगी, यानी कि वो यहाँ से चला था, अगर यहीं पहुँचना चाहे तो निकटतम दूरी क्या होगी, वो ऐसे जाएगा, ठीक है। जो ये पाथ है ना, ये पाथ वो फॉलो करेगा, यहाँ से यहाँ पहुँचेगा वो। यही तो होगा शॉर्टेस्ट या निकटतम। अगर यहाँ से जाएगा वापस तो लंबा पड़ेगा। दोस्तों अब देखिए ये जो है ना, ये, ये एक ट्रायंगल बन जाती है, कौन सी, 90 डिग्री वाली, यानी कि समकोण। अब समकोण त्रिभुज जो होती है उसके अंदर क्या रिलेशन होता है दोस्तों, एक कि जो इसका हाइपोटेनस का स्क्वायर होता है ना, वो इक्वल होता है बेस के स्क्वायर के प्लस परपेंडिकुलर के स्क्वायर के। तो अब देखिए यहाँ पे दोस्तों, यहाँ से लेकर और यहाँ तक ये 14 था। अब ये दो किलोमीटर की दूरी है ना जो, ये हम इसमें से घटा देंगे क्योंकि हमने यहाँ से दूरी लेनी है। तो 14 में से दो घटा देंगे तो कितना हो जाएगा, ये तो हो जाएगा बारह किलोमीटर, ठीक है, यहाँ से और यहाँ तक। अब देखिए दोस्तों, यहाँ से और यहाँ तक की दूरी देखनी है। अब ये तीन था और ये दो है, ये इसके बराबर ही होगा, यहाँ पे पैरेलल है तो दो यहाँ पे जुड़ जाएगा, तीन और दो ये हो जाएगा दोस्तों पाँच किलोमीटर, ठीक है। ये पाँच किलोमीटर हो गया, यहाँ से यहाँ तक पाँच और यहाँ से यहाँ तक बारह। अब दोस्तों इसमें रख दो कि बेस कौन सा है, किसी एक को बेस मान लो, किसी एक को परपेंडिकुलर मान सकते हो। तो बारह किलोमीटर का स्क्वायर प्लस पाँच किलोमीटर का स्क्वायर कितना हो जाएगा, one forty four kilometre square plus twenty five kilometre square. अब देखिए जब जब ये ऐसे होता है ना तो बारह का तो एक सौ चौवालीस हो गया, किलोमीटर का भी स्क्वायर होता है साथ में, ठीक है। अब ये जुड़ते हैं तो कितना हो जाएगा, 169 किलोमीटर स्क्वायर। अब जब जुड़ते हैं तो ये साथ में जुड़ जाएंगे, सेम होंगे तो तभी जुड़ेंगे। अब हाइपोटेनस का स्क्वायर है दोस्तों, ये इधर जाएगा तो क्या होएगा, रूट करेगा, तो 13 किलोमीटर इसका राइट आंसर हो जाएगा साथियों। तो ऑप्शन ए जो है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका। ये कौन सी थ्योरम होती है, पाइथागोरस थ्योरम, इसको आप ध्यान रखना, ऐसे क्वेश्चन में इसका बहुत यूज होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एक बिजनेस कॉन्फ्रेंस के अंत में उपस्थित दस लोगों ने सभी दस लोगों में सभी ने आपस में एक बार हाथ मिलाया, कुल मिलाकर कितनी बार हाथ मिलाए गए? दोस्तों ऐसा क्वेश्चन बहुत बार रिपीट होता है। ऐसे क्वेश्चन में क्या करते हैं, सीधा फॉर्मूला लगाते हैं n into N minus one by two, ठीक है। तो एन को एन क्या मानना है, जो जितने लोग दिए गए हैं। अब दस को मल्टीप्लाई करेंगे एन माइनस वन यानी कि दस में से एक गया नौ और अपॉन में टू, यहाँ से काटेंगे फाइव पे, नाइन फाइव जा फोर्टी फाइव, इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्न दिए गए वेन आरेखों में कौन सा एक श्रेष्ठ रूप से सांप, छिपकली, सरीसृप के मध्य के संबंध को प्रस्तुत करता है? ठीक है दोस्तों, अब सरीसृप क्या होते हैं दोस्तों, रेप्टाइल्स होते हैं, और रेप्टाइल्स कौन से होते हैं, जो रेंग कर चलते हैं। अब सांप भी रेंग कर चलता है और छिपकली भी रेंग कर चलती है। तो हम रेप्टाइल का समूह बनाएंगे पहले तो एक, कि ये सारे क्या हैं, ये रेप्टाइल्स हैं। अब सांप को इसके अंदर रखेंगे, स्नेक को, और लिजार्ड को भी इसके अंदर रखेंगे, छिपकली को भी, ठीक है। तो बेस्ट कौन सा होगा, ये इसको शो करता है बेस्ट। अगर दे देता है जैसे लायन भी, अब लायन रेप्टाइल नहीं होता तो लायन को अलग बनाने पड़ता है हमें, ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एक औरत की ओर इशारा करते हुए राजा ने कहा, वह उस महिला की पुत्री है जो मेरी माता के पति की माँ है। राजा का उस औरत से क्या संबंध है? दोस्तों ऐसे क्वेश्चन का बेस्ट तरीका जो होता है करने का क्या क्या होता है, आप खुद को उस सिचुएशन में रख लो, ठीक है। आप देखो कि आपके साथ क्या रिलेशन बन रहा है। तो अब ये क्या कह रहा है देखिए दोस्तों, एक औरत की ओर इशारा कर रहा है, यानी कि कोई लेडीज़ है उसकी ओर वो इशारा कर रहा है कि भाई कोई जैसे राजा इसकी ओर इशारा कर रहा है इस लेडीज़ की ओर, कह रहा है कि भाई ये जो लेडीज़ है ना, यह वह उस महिला की पुत्री है, यानी कि ये किसी महिला की पुत्री है एक्स वाई जेड, ठीक है, जो मेरी माता के पति की माँ। अब इसके इसकी माता के पति की माँ कौन हुई, इसके माता का पति हुआ इसका फादर, ठीक है, और इसके फादर की माँ हुई ये, यानी कि इसकी दादी हुई दोस्तों, ठीक है। अब ये कह रहा है कि ये इसकी पुत्री है। अब इसकी पुत्री कौन हुई, ये ये जो इस जो दादी की पुत्री होती है दोस्तों उसको हम बुआ बोलते हैं, ठीक है, क्या बोलते हैं, बुआ बोलते हैं। अब देखिए पूछा क्या है, राजा का उस औरत से जिसके साथ का लगता है ना दोस्तों, उसका रिलेशन बताते हैं हम। अब राजा का क्या है, ये भतीजा है इसका, तो भतीजा तो देखो ऑप्शन में दिख नहीं रहा दोस्तों। यहाँ पर क्या होना चाहिए था कि उस औरत का राजा से, तो औरत का राजा से क्या संबंध होता, औरत उसकी बुआ होती, तो राइट आंसर देते हैं बुआ। अब यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर दोस्तों ऑप्शन गलत है, भतीजा आंसर आना था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा पद भिन्न है? दोस्तों एक भिन्न पद छांटना है आपको। यहाँ पर तीन में कोई एक ट्रिक या कोई एक तरीके से ये तीन कॉमन होंगे और एक अलग है इनमें से। देखिए दोस्तों Z E R O, E और ओ, इसमें क्या है, दो वाउल लगे हुए हैं, ए और ई, और कौन कौन से स्थान पर, दूसरे और चौथे स्थान पर वाउल है, यहाँ भी वाउल है, ठीक है, ए ई आई ओ यू में से। और यहाँ पे क्या है, तीसरे स्थान पर एक वाउल है, तो इसलिए ये दोस्तों इन सभी से भिन्न है। राइट आंसर होगा इसका स्टार।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, यदि किसी कूट भाषा में मैंगो को इतना लिखा जाता है के रूप में कूटबद्ध किया जाता है तो उसी कूट भाषा में फाइट को किस प्रकार से कूटबद्ध किया जाएगा? दोस्तों ऐसे क्वेश्चन में क्या करना है, सबसे पहले आपको इनकी संख्या ही लिख जानी, लिख लेनी है कि भाई ये अल्फ़ाबेट कौन कौन सी संख्या पे है। जैसे एम का हमें पता है कि थर्टीन पे होता है, ए पहले पे होता है, एन फोर्टीन पे होता है, जी सेवन पे होता है, ओ कितने पे होता है, फिफ्टीन पे होता है। तो अब देखिए दोस्तों थर्टीन वन फोर्टीन सेवन फिफ्टीन ऐसे का ऐसे यहाँ पे लिख दिया, ठीक है। तो क्वेश्चन बड़ा आसान हो जाता है। अब हम स्क्रीन को भी ऐसे कैसे लिख देंगे, एफ सिक्स पे होता है, फिक्स को सिक्स पे रखे रखेंगे, आई नाइन आई नौ, ठीक है, जी सेवन का ग्रुप है, एच एट से एट बन जाएगा, टी ट्वेंटी बन जाएगा, ठीक है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, सभी चूहे बिल्लियां हैं, ये सिलोजिज्म से क्वेश्चन है दोस्तों। ऐसे क्वेश्चन को कैसे करते हैं, सभी चूहे बिल्लियां हैं, हम लिखेंगे कि जो सभी चूहे हैं, सभी चूहे हैं वो किसके अंदर आएंगे दोस्तों, वो बिल्लियों के अंदर आएंगे। सभी चूहे बिल्ली है, तो ऐसा हमें फिगर बनाना है। अब देखिए नेक्स्ट क्या है कि सभी शेर बिल्लियां हैं। अभी जो सभी शेर है ना दोस्तों, अभी सभी शेर है जो, वो भी क्या है, वो भी बिल्लियां है। इसने कहा सभी हिरण शेर है। अब सभी के सभी जो हिरण है ना, अब हिरण जो है वो शेर है, तो हिरण कहाँ पे आ गए, शेर के अंदर आ गए। अब देखिए दोस्तों, मैं यहाँ पे एक बात बता देता हूँ आपको कि जिनका डायरेक्ट रिलेशन दिया होता है उनके बारे में जो भी बात बताई जाएंगी डायरेक्ट, तो वो होंगी सारी की सारी सत्य। यदि डायरेक्ट रिलेशन दे रखा है और फिर संभावना में बात बताएंगे तो फिर हम गलत मानेंगे। अगर किसी का डायरेक्ट डायरेक्ट रिलेशन नहीं दे रखा और उसके बारे में हम पॉजिटिव यानी कि सकारात्मक यानी कि डेफिनेट बात बताएंगे तो डेफिनेट बात होगी फिर गलत। जब डायरेक्ट रिलेशन दे ही नहीं रखा तो डेफिनेट बात गलत होगी। यदि उसकी संभावना की बात करेंगे तो हम उसको करेंगे सही। ठीक है दोस्तों, ये जो चार पॉइंट है ना, ये याद रखना, आपके ज़्यादातर क्वेश्चन सॉल्व हो जाते हैं इन पॉइंटों से। जैसे सभी हिरण बिल्लियाँ हैं, अभी जब दोस्तों देखिए क्या है कि सभी हिरण क्या है वो बिल्लियाँ है पूछा है। अब देखिए सभी हिरण शेर हैं ये हमें पता है, और सभी शेर बिल्लियाँ हैं ये भी हमें पता है। तो सभी हिरण जो है वो बिल्लियाँ भी तो होंगी। जैसे हम बोलते हैं कि करनाल जो है वो हरियाणा के अंदर पड़ता है और हरियाणा जो है वो भारत के अंदर पड़ता है, और हम बोले कि करनाल कहाँ, करनाल भारत के अंदर पड़ता है, क्या ये सही है? बिल्कुल सही है। जब करनाल हरियाणा के अंदर पड़ता है और हरियाणा दोस्तों क्या है, भारत के अंदर पड़ता है, तो करनाल भी तो भारत के अंदर पड़ता है, ये भी तो बोल सकते हैं डायरेक्ट। तो हिरण, सभी हिरण बिल्लियाँ हैं, ये हम करेक्ट मानेंगे दोस्तों यहाँ पे।
कुछ हिरण चूहे हैं। अब देखिए चूहे और हिरण के बीच में कोई रिलेशन बताया यहाँ पे? कोई रिलेशन नहीं बताया। तो यदि हम बोले कि कुछ हिरण चूहे हैं, यानी कि हम डेफिनेट बात बोल रहे हैं यहाँ पे और पॉजिटिव बात बोल रहे हैं, तो हम उसको मानेंगे गलत। जब रिलेशन का पता ही नहीं है तो यदि संभावना, देखो जिनके बारे में रिलेशन नहीं पता, यदि संभावना बोलता कि कुछ हिरण चूहे हो सकते हैं, फिर हम सोच सकते हैं कि हाँ भाई हो सकते हैं, होंगे, ठीक है। कुछ बिल्लियाँ हिरण हैं, अब इसने बोला कि कुछ बिल्लियाँ ऐसी है जो हिरण है। हाँ दोस्तों, कुछ बिल्लियाँ ही तो हिरण है, सभी बिल्लियाँ तो हिरण नहीं हो सकती ना। जो बिल्लियाँ यहाँ पे होंगी वही तो हिरण है। इस गोले के अंदर जो बिल्लियाँ हैं, बिल्ली तो सारा सारी जगह पे है। यहाँ पे जो यहाँ पे बिल्ली है वो हिरण हो सकती है, लेकिन जो यहाँ पे बिल्ली है वो हिरण नहीं हो सकती। तो कुछ बिल्लियाँ हिरण है, ये हम करेक्ट मानेंगे। तो राइट आंसर कौन सा होगा दोस्तों? फर्स्ट और थर्ड। कहाँ पे है दोस्तों? फर्स्ट और थर्ड जो है वो ऑप्शन बी राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, एक लड़की की ओर इशारा करते हुए अंकित ने कहा, यह लड़की मेरी माँ के पोते की पत्नी है, अंकित का उस लड़की से क्या संबंध है? तो दोस्तों ऐसा क्वेश्चन हमने अभी देखा था। आपने क्या करना है, बेस्ट क्या तरीका है, अपने आप को रख लो, ठीक है। जैसे एक लड़की की ओर इशारा करते हुए, अब ये लड़की है, ठीक है, इसकी ओर इशारा कर रहा है कौन? अंकित, ठीक है। यह लड़की मेरी माँ के पोते की पत्नी, जो यह लड़की है ना, इसकी माँ हुई, ठीक है, एक्स वाई जेड, मेरी माँ के पोते की पत्नी, यानी कि इसका, इसकी माँ का पोता कौन हुआ दोस्तों? इसका बेटा खुद, ठीक है, अंकित का बेटा हुआ। मान लीजिए हम इसको नाम देते हैं जेड, ठीक है। अब जेड कौन है? अंकित का बेटा हुआ और अंकित की माता का पोता हुआ, ठीक है। अब माँ के पोते की पत्नी, अब इसकी पत्नी है ये, ठीक है। तो कौन हुई दोस्तों? ये इसके पुत्र की पत्नी हुई, यानी कि इसकी पुत्रवधु हुई। अगर पूछे अंकित कौन लगता है इसका, तो अंक, अंकित इसका ससुर लगेगा। तो देखते पूछा क्या है, अंकित का उसी लड़की से क्या संबंध है। अब अंकित का पूछा है तो अंकित तो ससुर है दोस्तों, यहाँ पे हम बता देंगे अंकित क्या होगा, उस लड़की का ससुर होगा। तो राइट आंसर क्या होगा, डी। अगर पूछता कि लड़की का उस लड़की का अंकित से क्या है, तो फिर पुत्र वधु होता दोस्तों, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए ये पूछा है तो हमें राइट आंसर मिल गया। वहाँ पे पहले वाले क्वेश्चन में राइट आंसर नहीं मिला था क्योंकि उसमें ऑप्शन गलत दे रखे थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, श्रृंखला में x का मान क्या है। देखिए 35, 46, 59 ऐसे करके सीरीज है दोस्तों। अब इसमें हमने देखना है रिलेशन क्या बन सकता है कि x के जगह पर क्या आना चाहिए। देखिए कहाँ से रिलेशन फाइंड आउट करेंगे, जो दे रखी है ना डिजिट्स उनसे फाइंड आउट करेंगे। जैसे 46 में से 35 गया, कितना आया, पहले तो हम नेगेटिव में देख सकते हैं, माइनस करके देखते हैं कि 11 आया और यहाँ से इसको माइनस करते हैं तो 13 आता है, ठीक है। फिर यहाँ पे कुछ आएगा जो 59 में प्लस होकर ये बनेगा और फिर इस यहाँ पे कुछ आएगा जो एक्स में प्लस होकर 91 बनेगा, तो यानी कि दो संख्याएं आएगी बीच में। फिर देखिए यहाँ से यहाँ क्या जुड़ा हुआ है, यहाँ से यहाँ जुड़ा हुआ दोस्तों 19 यानी कि 19, यहाँ से यहाँ क्या जुड़ा हुआ है, 21 जुड़ा हुआ है। अब देखिए 11 13, अगर यहाँ पे रखे 15 17 19 21, सीरीज बन जाती है ना, तो यहाँ पे 15 प्लस करेंगे दोस्तों, यहाँ पर कितना हो जाएगा 74, राइट आंसर होगा दोस्तों इसका 74। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा पद भिन्न है। अब भिन्न पद छांटना है दोस्तों यहाँ पर भी, तो देखिए 48 को 6 से डिवाइड करेंगे तो 8 आता है, ठीक है। यहाँ पे 9 क्या करता है, 108 को डिवाइड करता है पूरा पूरा 12 आ जाता है। यहाँ पे 5 इसको डिवाइड करेगा तो 125 आ जाता है, यानी कि तीनों के तीनों क्या है, ये डिविजिबल है दूसरे डिजिट से, लेकिन 42 क्या होता है, 4 से डिविजिबल नहीं होता, तो राइट आंसर होगा ये डी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, X Y Z A B C एक जैसे सीरीज दे रखी है कोई, दी गई श्रृंखला के मध्य घटक से दाईं ओर निम्नलिखित में से तीसरा घटक कौन सा होगा। अब देखिए दोस्तों ये क्वेश्चन होते तो आसान है, कोई भी बता सकता है इनको, लेकिन थोड़े से क्या होता है टाइम कंज्यूमिंग क्वेश्चन होते हैं। अब इसमें देखना है पहले तो हमें कि मध्य घटक कौन सा है, कैसे पता करेंगे मध्य घटक कौन सा है। हमें इसके डिजिट्स को पहले तो सभी जो इसके अक्षर लिखे हुए हैं उनको गिनना पड़ेगा भी कितने हैं। तो कैसे लिख सकते हैं दोस्तों ऐसे में, ऐसे में देखिए दो, दो चार, दो छः, दो आठ और दो दस, दस तो ये हो गए। फिर ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह उन्नीस बीस इक्कीस बाईस और तेईस, यानी कि ट्वेंटी थ्री है दोस्तों। ट्वेंटी थ्री है तो देखो ग्यारह इधर होंगे, ग्यारह इधर होंगे और एक बीच में हम उसको मध्य मानेंगे, ठीक है। ग्यारह ग्यारह बाईस और एक तेईस हो जाएंगे। तो हम कैसे काउंट करेंगे दोस्तों, एक दो तीन चार पाँच ऐसे भी काउंट कर सकते हैं, लेकिन अगर आप ऐसे काउंट कर सकते हो ना तो टाइम बच जाएगा। जैसे चार और चार आठ और आठ तीन ग्यारह, ठीक है। ग्यारह के बाद दोस्तों ग्यारह इधर और ग्यारह इधर छोड़ेंगे तो बीच में कौन आएगा, एम, ठीक है दोस्तों। अब एम बीच में आ गया। इसने पूछा है कि मध्य घटक से दाईं ओर निम्नलिखित में से तीसरा घटक, मध्य घटक से दाईं ओर तीसरा घटक, यानी कि पहला, दूसरा और तीसरा, ठीक है। तो इसके लेफ्ट बोलते तो इधर आते, राइट बोलेंगे तो इधर जाएंगे। तो कौन सा आंसर हुआ, एच इसका राइट आंसर होगा दोस्तों, ठीक है। अब देखिए वन टू थ्री ऑप्शन में एस नहीं है तो एस के साथ कंफ्यूजन भी नहीं होगी। एसएससी में दोस्तों एसएससी के क्वेश्चन में एस जरूर मिलता है, यहाँ पे कंफ्यूज करता तभी तो आंसर रॉन्ग होता, लेकिन यहाँ पर दोस्तों हेल्प इतनी हो जाती है कि एस ऑप्शन में नहीं दिया। तो दाईं और निम्नलिखित में से तीसरा घटक कौन सा हुआ, यहाँ से एक दो और तीन, ये हुआ दोस्तों, एच राइट आंसर होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कुछ प्लेट चम्मच है, कुछ कटोरे प्लेट है, सभी चम्मच कटोरे। ऐसा क्वेश्चन किया था हमने अभी एक और, इसको भी देखते हैं। कुछ प्लेट चम्मच है, जब आता है कुछ प्लेट चम्मच है तो डायग्राम कैसे बनते हैं, ऐसा डायग्राम बनता है दोस्तों कि कुछ प्लेट जो है वो चम्मच है, ठीक है, कुछ कटोरे प्लेट हैं। अब कुछ कटोरे जो है वो प्लेट की श्रेणी में आते, प्लेट के साथ कुछ जो है वो कंबाइन होंगे, तो कुछ कटोरे क्या है दोस्तों वो प्लेट है। सभी चम्मच कटोरे हैं, अभी देखिए सभी चम्मच कटोरे हैं, ये चम्मच जो है ना, पहले चम्मच यहाँ पे आ गया, अब चम्मच यहाँ पे आ गया। तो दोस्तों इसको बनाएंगे कैसे, दूसरे तरीके से बनाते हैं इसको। देखिए कैसे बनाएंगे, पहले देखते हैं कि सभी चम्मच कटोरे हैं, ये देख लेते हैं। सभी ये जो चम्मच हुए ये क्या है, सभी चम्मच कटोरे हैं दोस्तों, ठीक है। अब देखते हैं कि कुछ प्लेट चम्मच है, अब चम्मच है ना जो, इनके साथ प्लेट ऐसी आएगी, ठीक है। अब फिर बोलते हैं कुछ प्लेट, कुछ कटोरे प्लेट है। अब देखिए यहाँ पे जब कटोरे है ना तो चम्मच कटोरे के अंदर भी आ गए और कटोरे प्लेट के साथ भी रिलेशन बन गया कि कुछ कटोरे प्लेट है और प्लेट का चम्मच के साथ भी बन गया, ठीक है, तीनों का रिलेशन बन जाता है यहाँ से। तो देखिए निष्कर्ष क्या होंगे, कुछ प्लेट कटोरे हैं दोस्तों, कुछ प्लेट कटोरे हैं, हाँ भाई है, जब कुछ कटोरे प्लेट है तो कुछ प्लेट कटोरे भी तो होंगी, राइट आंसर। फिर है कुछ कटोरे चम्मच है, कुछ कटोरे चम्मच है। दोस्तों सभी कटोरे तो चम्मच नहीं है, लेकिन यहाँ पर जो कटोरे पड़ते हैं वो तो चम्मच है, तो कुछ कटोरे चम्मच होंगे, राइट है। कुछ चम्मच प्लेट हैं, कुछ चम्मच ऐसे हैं जो प्लेट हैं, जब कुछ प्लेट चम्मच है तो कुछ चम्मच भी तो प्लेट होंगे ना दोस्तों, तो तीनों ही राइट है, इसमें डी आंसर हो जाएगा, सभी एक दो तीन निकलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, किसी एक कूट भाषा में एक्स वाई जेड ए को एक दो तीन चार और ई एफ जी एच को सात आठ नौ दस के रूप में लिखा जाता है, उसी कूट भाषा में ए एक्स जी ई। दोस्तों अगर आपको देखिए जो पूछा हुआ है ना वो आपको सारे के सारे अक्षर इनमें मिल जाते हैं पहले ही, ठीक है, तो यहीं से कूट उठा लेंगे हम, इनके यहीं से कोड उठा लेते हैं। जैसे ए का कोड क्या है दोस्तों चार, एक्स का कोड क्या है यहाँ पर एक, जी का कोड क्या है यहाँ पर दोस्तों, जी का कोड है नाइन, फिर है ई, ई का कोड क्या है सेवन, यानी कि four one nine seven right answer होगा, तो four one nine seven C option right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पी क्यू की पुत्री है, क्यू आर की माँ है। दोस्तों देखिए ये क्वेश्चन हमने अभी किया था, तो कैसे करेंगे, पी जो है वो कौन है, हम इसको थोड़ा नीचे बनाते हैं। पी जो है वो क्यू की पुत्री है, यानी कि हमें पी के बारे में पता है कि ये फीमेल है। क्यू आर की माँ है, अब क्यू जो है वो आर की भी माँ है दोस्तों, ठीक है, यानी कि यहाँ से पता चल गया कि ये भी फीमेल है।
एस आर का भाई है, एस जो है वो आर का भाई है। अभी हमने आर के बारे में नहीं पता कि आर कौन है, बहन है या भाई है, ठीक है। एस का पी से क्या संबंध है? अब एस जो है वो पी से किस प्रकार संबंधित है दोस्तों? अब ये सारे भाई बहन ही तो हुए, इनकी जब माता सेम है और ये आपस में भाई बहन है तो क्या हुए, भाई बहन हुए, यानी कि एस जो पी से कैसे संबंधित है, भाई हुआ ना इसका, तो राइट आंसर क्या हुआ दोस्तों, ऑप्शन बी भाई होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, दी गई उत्तर आकृतियों में से वह आकृति चुनिए जिसमें प्रश्न आकृति छुपी हुई है। आकृति से भी क्वेश्चन आ जाता है दोस्तों। देखिए ये आकृति कहाँ पर छुपी हुई है ये बताना दोस्तों। तो ऑप्शन ए में देखिए कहीं पे दिख रहा है ऐसे ऐसे फिगर, ऐसे फिगर कहीं पे नहीं बन रहा तो ये नहीं होगा। यहाँ पे तो बिल्कुल नहीं बन रहा। यहाँ पे देखिए दोस्तों ये जो है ना ये, ये हो सकता है, ठीक है। नेक्स्ट दो को देखते हैं, यहाँ पे भी नहीं बन रहा, तो ऑप्शन सी जो है वो राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, यदि एक निश्चित कूट में मदर को J R Q K B U लिखा जाता है और प्रिंसिपल को उसी कूट भाषा में कैसे लिखा जाएगा? तो दोस्तों पहले तो इनको क्या कर लेते हैं, इनको डिकोड कर लेते हैं। जैसे मदर को क्या आता है, M, M thirteen, O fifteen, T twenty, H eight, E five, R eighteen, ठीक है दोस्तों। आर को देखो, आर को कैसे बनाना है, आर को आठ यहाँ पे मिला दोगे तो आठ बन जाएगा ना, तो अठारह हो जाएगा। कुछ में दिक्कत आती है, कुछ तो आसानी से याद हो जाते हैं दोस्तों, कुछ में दिक्कत आती है, ठीक है, तो उनको किसी ट्रिक से आप याद रख लेना। J R Q K B U, इसको कैसे ई जो टी में देखो दोस्तों, जे तो, तो टेन पे, ठीक है, आर कितने पे होता है, आर अठारह पे भी लिखा हमने, क्यू कितने पे होता है, क्यू यानी कि सत्रह पे होता है खतरा, पी क्यू आर एस ये होता है ना, पी क्यू आर एस, तो सोलह सत्रह अठारह उन्नीस, ठीक है, साथ में याद रख लो चारों को। क्यू फिर के ग्यारहवा अक्षर के है, ठीक है, बी टू यू यू इक्कीस, ठीक है, एक ही लाइन है ना। तो अब देखिए कितना हो रहा, माइनस का तीन, यहाँ पे प्लस का तीन, यहाँ पे माइनस तीन, यहाँ पे प्लस तीन, ऐसा रिलेशन बन रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे हम प्रिंसिपल को देखते हैं, प्रिंसिपल के क्या कोड होते हैं। प्रिंसिपल का कोड होता है पी होता है दोस्तों सोलह पे, आर अठारह पे, आई नौ, एन फोर्टीन, सी थ्री, आई नौ, फिर से पी आ गया सोलह पे, ए आ गया पहले पे, एल आ गया ट्वेल्व पे। अब देखिए दोस्तों हमने पहले तो करना माइनस का तीन, सोलह में से तीन गए कितने हो गए तेरह। अब थर्टीन पे क्या होता है दोस्तों, थर्टीन पे होता है एम, ठीक है। तो पहला ऑप्शन तो ये तो नेगलेक्ट हो गया और ये भी नेगलेक्ट हो गया, तो एम वाला ऑप्शन देखना हमने अभी, ठीक है। यहाँ पे प्लस थ्री करना है, तो इक्कीस पे कौन होता है दोस्तों, यू होता है इक्कीस पे, तो दोनों में यू है। फिर देखिए नाइन है, नाइन में से माइनस थ्री करेंगे तो सिक्स आएगा, सिक्स पे कौन होता है, एफ होता है, एफ सिक्स, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए एफ यहाँ पे है दोस्तों, यहाँ पे नहीं है, तो इसको राइट आंसर मानेंगे, इसको भी रॉन्ग कर देंगे, ज़्यादा आगे जाने की जरूरत नहीं है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, निम्नलिखित में से असंगत संख्या को छाटिए। असंगत संख्या, find odd number out of the following. One four nine sixteen nineteen thirty six. देखिए दोस्तों, इसको देखते ही पता चल रहा है कि ये जो नंबर के स्क्वायर की सीरीज है, क्या सीरीज है दोस्तों, नंबर के स्क्वायर की सीरीज है। अब देखिए एक का स्क्वायर, दो का स्क्वायर, तीन का स्क्वायर, चार का स्क्वायर, पाँच का स्क्वायर, यहाँ पे पच्चीस आना चाहिए था, यहाँ पे लिखा हुआ है उन्नीस। तो असंगत कौन सी हुई, उन्नीस संख्या असंगत है, राइट आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.